नमस्कार, आप देख रहे हैं RK dangi चैनल। आज के वीडियो में हम बात करेंगे एनसीवीटी के जो बच्चे थे 2018 और 19 एडमिशन के बच्चे थे, उनका 80 वर्ड का रिजल्ट आ गया था। 100 वर्ड का रिजल्ट अभी तक नहीं आया था। 100 वर्ड पर मिनट का सर्टिफिकेट एससीवीटी देती है मध्य प्रदेश सरकार में, तो वो एससीवीटी का बोलेंगे हम सर्टिफिकेट। जो एनसीवीटी वाले बच्चे हैं उनका 100 वर्ड पर मिनट का रिजल्ट आ चुका है। अब आप रिजल्ट कैसे पता करेंगे ये हम इस वीडियो में पूरा बताएंगे। वीडियो अंत तक देखिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पूरा देखें, अच्छा लगे तो दोस्तों को जल्दी से शेयर कर दें जिससे उनको भी ये जानकारी मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। क्या रहेगा ये रिजल्ट, आपको अपनी जो एग्ज़ाम सेल है आपके खुद के आईटीआई की, वहाँ पर जाके पता करना पड़ेगा। जो आईटीआई के लॉगिन पर रिजल्ट आता है ये आप खुद नहीं देख सकते हैं बाहर से इस रिजल्ट को, इसलिए आपको अपनी आईटीआई में जाके संपर्क करना पड़ेगा, वही आपको अपना 100 वर्ड पर मिनट का रिजल्ट बता पाएंगे। देखिएगा वो लोग कैसे चेक करते हैं वो भी मैं बता देता हूँ। आप जाएँ आईटीआई में, उनको बोलिएगा तो वो कैसे करना है, आपको गूगल का पेज खोलना है, उसमें डालना है आपको एमपीसीबीटी एग्ज़ाम डालना है, फिर आपको इस तरीके से लिंक खुलेगी। एक्चुअली आपके 2018-19 एससीवीटी नहीं था, एनसीवीटी के जो बच्चे थे उनका रिजल्ट आया हुआ है, एससीवीटी का पहले ही आ गया था। चलिए हम इसको लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना रहता है, सबसे ऊपर जो आपकी लिंक है उस लिंक पर हम क्लिक करेंगे। लिंक पर क्लिक करते से ही आपको जो डाउनलोड डब्लू ये इसको आपको ईयर सेलेक्ट करना है, जैसे 18 सेलेक्ट किया हमने। इसके बाद स्टेनो फर्स्ट ईयर डालना है आपको। यहाँ पर एग्ज़ाम टाइप एक्स था, एक्स का है। ये जो मैं बता रहा हूँ रिजल्ट इसमें देख लीजिए आप। ये जो जो लोग पास हुए संतोष कुमार विश्वकर्मा है, जो हमारे गंज बासोदा के बच्चे हैं, ये जो हंड्रेड वर्ड में पास हुए हैं उनका रिजल्ट है। आप स्क्रॉल करके भी जो बासोदा के बच्चे हैं वो देख सकते हैं। ये पूरा रिजल्ट था जो एक्स के बच्चे थे, और 2019 जो रेगुलर के बच्चे थे एनसीवीटी के, उनका भी हम बता देते हैं अभी। देखिएगा उसमें कौन-कौन पास हुए हैं वो आप देख लीजिए। देखिए ये पूरा मैं बता देता हूँ। ये देखिएगा, ये जो जिनका पीडीएफ लिखा हुआ है पास के आगे, उनका रिजल्ट जारी हो चुका है, वो आप देख सकते हैं रिजल्ट। ये पूरा मैंने बता दिया है। इसके बाद ये 3 पेज हैं, इसमें भी आप देख लीजिए। ये जो रिजल्ट है रहनुमा भी पास है। ये इस तरीके से दूसरा पेज और देख लेते हैं। तो ये वीडियो देख के जो गंज बासोदा वाले बच्चे तो अपना रिजल्ट देखेंगे। इस तरीके से अगर रिजल्ट आप किसी भी आईटीआई के हैं तो आप अपने आईटीआई से तुरंत संपर्क करें, जिससे आपको अपना रिजल्ट मिल जाएगा और आप अपना रिजल्ट देख के आगे की जो भी आपकी परीक्षाएं हैं गवर्नमेंट जॉब को लेकर तैयारी में लग जाइए। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट्स करके बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें जिससे सभी को ये जानकारी मिल जाए। तो जी हाँ दोस्तों, ये रिजल्ट था hundred word plus hundred word per minute NCVT के स्टूडेंट थे, उनका ये रिजल्ट आ चुका है। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।